नमस्ते भाइयों और बहनों, आप सभी लोग अपने घर में स्वस्थ हैं और क्वारंटाइन का ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं। इसी कामना के साथ आंटी आज आई हैं और आज हम कर रहे हैं Mentalhood web series का review, जो कि हम आल्ट बालाजी में देख लिए हैं। तो 10 एपिसोड का सीरीज है और अपनी लोलो दीदी माने करिश्मा कपूर का पहला web series ये है। Mentalhood कहानी में लोलो दीदी जो है वो बनी है मीरा विद एन आई। तो हम सोचे कहा है कि उनकी एक आंख से उनको दिख रहा होगा, इसीलिए वन आई। फिर हमको पंडित जी डांटे, बोले तुम बुड़बक हो, आई मतलब आई अल्फाबेट मीरा में, डबल ई आर वाला नहीं है उनका, मीरा आई लगाती हैं बीच में, तो हम समझी। खैर कहानी बताते हैं कि लोलो दीदी जो है वो कानपुर से आती हैं और यहाँ एक बड़के स्कूल में बम्बई में अपने बच्चों को एडमिशन कराती हैं और वहाँ उनकी मुलाकात होती है बाकी सभी माम्स के साथ। तो ये बाकी सभी मेंटल माम्स के किरदार में हैं श्रुति सेठ, संध्या मृदुल, शिल्पा शुक्ला और डीनो मौर्या भी माँ बने हैं और तिलोत्तमा, और इनका साथ दिया है संजय सूरी ने। तो सभी कलाकारों ने एकदम बेस्टम बेस्ट काम किया है और कास्टिंग इसकी ए डबल प्लस है, तो इसके लिए सभी को बहुत बहुत बधाई। Mentalhood web series आपको उन सभी चैलेंजेस से अवगत कराती है जो एक माँ अपने डेली लाइफ में झेलती है। तो इस बात के लिए निर्देशक और निर्माता लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद कि माँ के विषय पर आपने ये web series बनाई। और माँ के विषय पे बनी है इसका मतलब ये नहीं कि रोना धोना और घटियापा है इसमें। इसमें आप हंसते हंसते रहेंगे और कहीं कहीं ऐसा कुछ बातें आपको टच कर जाएंगी। जैसे एक मेमोरेबल सीन है जहां पर तिलोत्तमा जो कि एक फन कैरेक्टर दिखाई है और अंत में आते आते तक वो ऐसा एक मोनोलॉग बोलती है कि आपकी आंख से आंसू नहीं गिरे तो हमारा नाम बदल देना। हाँ, इस web series का एक तो गलती हम पकड़ लिए हैं। तो गलती ये है कि करिश्मा दीदी की जो सास है वो कानपुर में रहती है और एक फोन करते ही बेटे के ऐसा उड़ के आती है आधा घंटे के अंदर। हाँ रजा, ऐसा नहीं होता है। काहे कि बम्बई में एयरपोर्ट से घर पहुंचने में 2 घंटा लगता है, तो ये गलत दिखाए हैं। तो बेटा आप इस बात का आगे ध्यान रखिएगा, ठीक है। Mentalhood सीरीज देखते हुए हमको एक कहावत याद आ गया, काहे कि भगवान हर जगह खुद स्वयं नहीं हो सकते थे, इसके लिए उन्होंने माँ को जन्म दिया। तो बेटा all you homies who are stuck at home with their mothers, please note कि माँ के पैरों में होता है स्वर्ग, तो अपनी माँ का काम में हाथ बटाओ, ठीक है। अच्छे गुड बॉय बनो। Do whatever you want to do in life but don't trouble your mental mom.